हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जो चॉइस फिलिंग में प्रॉब्लम आ रही है उसका सॉल्यूशन बताएँगे, तो वीडियो में आप अंत तक बने रहें। तो दोस्तों, जिन भी छात्रों का जो एन सी टी का कोर्स ले रहे हैं, यानी B Ed, B B P Ed या कुछ भी कर रहे हैं, देखिए दोस्तों, यहाँ से जब आप चॉइस फिलिंग करने के लिए जाते हैं, यहाँ से बैचलर ऑफ एजुकेशन में चॉइस फिलिंग करते हैं बीएड में, तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जैसे ही आप प्रवेश पर करते हैं तो यहाँ पे अभी डेट तो चली गई है, लेकिन यहाँ पे एक ऑप्शन आता है चॉइस फिलिंग का। जैसे ही आप उस पर आ, क्लिक करते हैं तो वहाँ पर लिखा आता है you are not eligible for choice filling. तो वो प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो वो आज आपकी आपको आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। दोस्तों, उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, उसके लिए आपको आपकी नज़दीकी सेंटर पर जाना है। वहाँ से आपको जो भी टीचर मिले या जो भी कंप्यूटर पर काउंसलिंग में जो वेरिफिकेशन करता है उसके पास जा सकते हैं, उस टीचर के पास, और वहाँ से वो टीचर आपके एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देगा। ये जो रजिस्ट्रेशन आपने बीएड में किया है उसको रिजेक्ट कर देगा और उसके बाद दोबारा से रजिस्ट्रेशन कर देगा। फिर आप दोबारा से चॉइस फिलिंग कर सकते हैं और इस प्रकार यह तरीका आपका ज़रूर से वर्क करेगा। अगर आपका वर्क नहीं करता है तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। दोस्तों, फिर आप दोबारा से यहाँ से आके चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप दोबारा से नहीं करना चाहते और आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो फिर आपके पास एक ही ऑप्शन बचता है, क्योंकि दोस्तों अगर आपका जो फर्स्ट राउंड में ही आपकी जो फर्स्ट प्रेफरेंस की कॉलेज आ जाती है तो आप सेकंड और थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। इसके बाद आपके जो एडिशनल राउंड होते हैं उनमें ही आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा के दोबारा से रजिस्ट्रेशन करवाते हैं फिर आप एलिजिबल हो जाते हैं, क्योंकि आपका डेटा पूरा का पूरा डिलीट करके दोबारा से नया डेटा सबमिट किया जाता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।